दोस्तों बैंक्स में जाने के काफ़ी अलग अलग तरीके होते हैं, जैसे कि आपको बताया कि आईबीपीएस अपना रिक्रूटमेंट कराता है। बाकी कुछ बैंक होते हैं जो आपको पीजीडीबीएफ प्रोग्राम के थ्रू एंट्री देते हैं, तो आईडीबीआई उसमें से एक है। मेरा नाम है विकास शर्मा, मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि जो आईडीबीआई का रिक्रूटमेंट अभी आया हुआ है असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट के लिए, क्या आपको इसके लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, यहाँ पर प्रोस एंड कॉन्स क्या है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो लास्ट डेट है फी पेमेंट की वो 26 फरवरी 2024 है, ठीक है। तो इसी में आपको पूरा फाइनल पेमेंट करना है और ए टू जेड पूरी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि जो अलग अलग जोन्स है ना, वहाँ पर ये है, ठीक है। आप देख लें कि अगर साउथ जोन में आप देखेंगे, साउथ और वेस्ट जोन में, तो अहमदाबाद में यहाँ पर जो स्टेट है वो है गुजरात, दाद, दादरा एंड नगर हवेली एंड दमन एंड दीव। तो ये अलग अलग जोन्स में इन्होंने इसको डिवाइड कर रखा है जहाँ पर आपकी फर्दर पोस्टिंग होती है। अब इसमें आप ये देख लें कि जो वैकेंसीज आई है ना, वो आपकी कंबाइंड है, आपको पोस्टिंग जो है आपकी प्रायोरिटी के हिसाब से आपको भेजा जाएगा। तो जैसे कि आप अगर वैकेंसीज में देखेंगे तो जो क्वालिफिकेशन है वो हर एक कैंडिडेट की होनी चाहिए थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2024 को जो होनी चाहिए वो है 20 साल और 25 साल, 20 से 25 साल के बीच में आप अगर हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। दूसरी जो बड़ी चीज है कि ग्रेजुएट अगर आपने कर रखा है तब आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। बाकी आप देखेंगे कि जो आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो है यहाँ पर टोटल 500, ठीक है। तो 500 वैकेंसीज के लिए इन्होंने अनरिजर्व कैटेगरी में 203 रखी है, एससी में 75 है, एसटी में 37 है, ईडब्ल्यूएस में 50 है। ऐसे करके सारी वैकेंसीज का कैटेगराइजेशन यहाँ पर दिया गया है। अब देखो, ये तो आपको पता लगा कि कौन कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट और प्लस जिनकी जो एज है 20 से 25 साल होनी चाहिए, ठीक है। जो रिलैक्सेशन मिलता है आपको SC ST OBC as per the government norms वो आपको यहाँ पर मिलेगा। सबसे जरूरी चीज है वो मैंने आपके लिए यहाँ पर दे रखी है प्रोग्राम की फीस। देखो, जब आप इस फॉर्म को भरोगे, फॉर्म की फीस आपको देनी है। उसके बाद जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब आपसे एक फीस ली जाएगी जो कहलाएगी प्रोग्राम फी। अब ये जो प्रोग्राम फी है ना, ये यहाँ पर लेंगे 3 लाख रुपए। मतलब अगर आपके पास 3 लाख रुपए नहीं है तो 3 लाख रुपए का लोन करवा लो। जब आपकी सैलरी आना स्टार्ट हो जाएगी तो उसमें से ये लोग जो है डिडक्शन करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो 3 लाख रुपए की आपकी प्रोग्राम की फी है, प्लस जीएसटी इसमें एप्लीकेबल रहेगा और जो स्टूडेंट देगा इंस्टॉलमेंट्स में as per a fix schedule. During the first year programme inclusive of the course fee, lodging charge, जो बोर्डिंग चार्जेस हैं आपके वो सारे हैं यहाँ पर। Apart from the above course fee, the exam fee for undergoing various certification exams as amended under the course will have to be borne by additionally by the candidates. मतलब ये तो प्रोग्राम फी होगी, इसके अलावा जो अदर फीस भी होंगी, जैसे कि कुछ एग्जाम फी होंगी, अदर सर्टिफिकेशन फी होंगी, वो भी आपको हर एक कैंडिडेट को यहाँ पर पे करनी है, ठीक है। अभी जो तीन लाख रुपए का खर्चा होता है ना, इसमें आपका सब कुछ होता है। आपकी स्टडी का खर्चा हो गया, आपका जो एकोमोडेशन हो गया, आपका फूड हो गया, रहने खाने और पढ़ाई का, इन तीनों का खर्चा आपसे कंपनी एक बार में ले लेती है, ठीक है। अब आप यहाँ पर जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, जब आप इसको दे देते हो और आप ज्वाइन कर लेते हो, तो जो सबसे पहले आपको जो इमोलमेंट्स में क्या क्या चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं, देखो यहाँ पर मेंशन कर रखा है ना, फाइनेंसिंग और लोन ऑप्शंस हैं। जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे can finance the course fee by availing education loan, आप यहाँ पर ले सकते हो अगर आपकी इच्छा है, और अगर आपकी इच्छा नहीं है तो आप डायरेक्टली अपनी जेब से पूरा पूरा एक बार में पे कर दो। फिर जब आप इसको ज्वाइन कर लोगे तो ये जो है आपको स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग के जो सिक्स मंथ है उसमें आपको पाँच हज़ार रुपये पर महीने देंगे, मतलब स्टार्टिंग के सिक्स मंथ में आपको तीस हज़ार रुपये यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर आपकी जो इंटर्नशिप है वो आपकी स्टार्ट होगी दो महीने की, जिसमें पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ मिलेंगे, मतलब सिक्स मंथ तो आपको मिल गया पाँच पाँच हज़ार रुपये, फिर बाकी के दो मंथ में आपको पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से थर्टी थाउजेंड आपको ये मिल गया। फिर the bank reserve the right to recover the stipend from the candidate who exit during the course और prior to joining the bank service. ये यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर आपने जो आपकी एग्जिट है, अगर आपने पहले कर ली, ठीक है, आप छोड़कर चले जा रहे हो, तो बैंक के पास पूरे पूरे राइट्स हैं कि जो उसने स्टिपेंड आपको दिया है वो आपसे वो रिकवर कर ले। Subsequent to the completion of the eight month, eight month का है सब कुछ, छः महीने पाँच पाँच हज़ार रुपये, दो महीने आपको पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये, ट्रेनिंग और इंटर्नशिप खत्म हो गई, and subject to the successful completion of the PGDBF, ठीक है, ये आपका एक तरीके से पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होता है बैंकिंग एंड फाइनेंस में। तो जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद bank and shall be posted as an OJT for an initial period of four month, ठीक है, आपको OJT बनाकर आगे के फर्दर फोर मंथ के लिए जो बैंक की ब्रांचेस होंगी वहां पर आपको फर्दर भेज दिया जाएगा, ठीक है। फिर कहा गया after joining the bank service as a junior assistant manager, जब आप बैंक की grade O junior assistant manager की सर्विस को आप जब ज्वाइन कर लोगे और सक्सेसफुल आपका कोर्स कंप्लीट हो गया है, तो यहाँ पर जो पैकेज की रेंज है ना वो आप देख लें कितनी होगी, वो लगभग यहाँ पर 6.14 लाख से लेकर 6.50 के आसपास होगी सिटी ए में at the time of joining. तो मोटा माटी अगर आप देखोगे पचास हजार रुपए से ऊपर की सैलरी आपकी बनेगी, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर दिया। तो देखो सैलरी अच्छी मिल रही है और ऐसा नहीं है कि लोग ज्वाइन नहीं करते, लोग इसको ज्वाइन भी कर लेते हैं। अगर किसी का बेहतर जगह हो जाता है तो वो यहाँ पर जो भी आ, ये पेनल्टी होती है या फिर जो जो आ, बैंक के नॉर्म्स होते हैं उसको फुलफिल करके यहाँ से रिलीविंग लेकर जो है बंदा दूसरी जगह ज्वाइन कर लेता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर कही है। जो ग्रेड ओ के ऑफिसर जब आप बनोगे, ये जो जूनियर असिस्टेंट मैनेजर, तो इसमें जो जो आपके लिए T A H A local conveyance, ठीक है, और जो subsidise lunch facility, visiting officer facility, inline facilities, जो जो चीज़ें होती हैं वो सारी आपको यहाँ पर मिलेंगी, ठीक है। इसके बाद इन्होंने यहाँ पर कहा है कि जो annual increment shall be granted based on the performance और any other parameters as a decided by the bank from time to time. तो ये है यहाँ पर। फिर कहा गया है कि grade O officer shall be considered for the promotion to grade A on the completion of the three years. मतलब जब आपके तीन साल ब्रांच में पूरे हो जाएंगे ना, तो फिर आप फर्दर प्रमोट हो जाओगे कहाँ पर, ग्रेड ए ऑफिसर के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें इन्होंने यहाँ पर बता रखी है। <clears throat> अब देखो गाइस, सर्विस बॉन्ड सबसे जरूरी चीज है जो आपको कोई नहीं बताएगा। सर्विस बॉन्ड ध्यान से समझें क्या होता है। जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट है at the time of their joining, जो इन्होंने कोर्स किया है, will have to execute a service bond. उनको सबको एक सर्विस बॉन्ड देना पड़ेगा आईडीबीआई बैंक का। तीन साल का यहाँ पर टाइम रहता है, तीन साल का आपका सर्विस बॉन्ड यहाँ पर रहेगा, excluding notice period, notice period को छोड़कर पूरे पूरे तीन साल, ठीक है। From the date of their joining IDBI bank service और सेल हैव टू पे, ये जो दो लाख प्लस टैक्सेस है ना, इसमें से आपको कोई एक अमाउंट देना पड़ सकता है। यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि अगर जो सर्विस बॉन्ड की जो टोटल जो खामियाजा है ना, जो टोटल ये आपसे पेनल्टी के तौर पर वसूलेंगे वो कितना होगा, ये होगा कि डेट, जिस डेट को आपने ज्वाइन किया है, ठीक है, सर्विस, और सेल हैव टू पे आ जो नोशनल अमाउंट होता है लगभग दो लाख प्लस जीएसटी के साथ में, ये आपको देना पड़ सकता है in addition to the payment of rupees two lakh plus taxes in case any candidate leave the service of IDBI bank before the three years. अगर तीन साल से पहले छोड़ोगे तो इतना जो एक्स्ट्रा एक्सपेंस है वो आपको बियर करके तब आपको यहाँ पर ये एनओसी जारी करेंगे, तभी आप दूसरी ब्रांच ज्वाइन कर लोगे। जैसे आपने अगर इस ब्रांच इसको ज्वाइन कर रखा है और बाद में आपका कहीं पर किसी बड़ी जगह सिलेक्शन हो गया, तीन साल से पहले पहले आपको यहाँ से छोड़ना है, तो जब आपका नोटिस पीरियड आप दोगे तो वहां पर बैंक कहेगा कि जो ये कंपनसेशन है ना इतना आप पहले भर दो, ठीक है, ये जो मॉनेटरी पेनल्टी है ना वो आप भरोगे तब हम आपको फर्दर एनओसी यहाँ पर देंगे। तो ये चीज़ यहाँ पर कही गई है, ओके। तो इस चीज़ का आपको ध्यान यहाँ पर रखना है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि जो ही और सी है will have to clear his her outstanding educational loans due at applicable card rate. जो आपका आउटस्टैंडिंग लोन है ना वो भी आपको क्लियर करना होगा, तभी उसके बाद में आपको फर्दर रिलीविंग यहाँ से दी जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। और इस पूरे एग्जामिनेशन का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो बैंकिंग एग्जामिनेशन जैसा ही है, जिसमें logical reasoning, data analysis and data interpretation के साठ क्वेश्चन पूछेंगे, साठ मार्क्स के होंगे।
फिर इंग्लिश है, फिर आपका Quantitative Aptitude है जो कि 40-40 नंबर के हैं, ठीक है। फिर 60 नंबर का आपका जनरल इकॉनमी और बैंकिंग रहता है, ठीक है। तो ये आपका पूरा पेपर का फॉर्मेट यहाँ पर रहता है। वैसे हाँ, इस एग्जामिनेशन को अगर आपको क्लियर करना है तो उसके लिए current affairs funda जो है ना वो आपको बहुत ही बेहतर तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें तैयार करवा देगा, ठीक है। अब जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमारा जो कंप्लीट Current Affairs का बैंकिंग, इकॉनमी और जितनी भी फाइनेंशियल अवेयरनेस की सारी न्यूज़ आती है ना वो सब हम यहाँ पर कवर कराते हैं। प्लस यहाँ पर आपको quizzes, test quizzes, everything is given in a proper manner, तो इसको आप यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना ये आपको एग्जामिनेशन में एक जगह पर current affairs funda के ऐप में मिल जाएंगी। और सबसे अहम हिस्सा भी है, अगर आप देखोगे कि जनरल इकॉनमी अवेयरनेस का 60 नंबर का है, तो अगर आप इस एग्जाम को टारगेट करो तो ये 60 मार्क्स के लिए आप लोग current affairs funda से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। हमारा ऐप डाउनलोड करें, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब आप इस लिंक पर जाओगे तो डाउनलोड ऐप पर क्लिक करना, आपका ऐप डाउनलोड यहाँ पर हो जाएगा और आप फर्दर इन चीज़ों को यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। दूसरी जो ज़रूरी चीज़ है, काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि सर यहाँ पर जो आ, ये वर्थ ही रहेगा ज्वाइन करना या नहीं रहेगा, या मुझे IBPS की तैयारी ही करनी चाहिए। देखो मैं आपको कहूँगा बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट होंगे जो इसमें आएंगे, इसको ज्वाइन भी करेंगे और अपना सिलेक्शन लेकर वो फर्दर इस ब्रांच में रहेंगे और उसके बाद अगर उनका कहीं दूसरी जगह हो जाता है तो वो बाद में इस यहाँ से रिजाइन देकर चले भी जाते हैं। अभी के लिए अगर आपके पास जॉब नहीं है तो आपको इस फॉर्म को भरना चाहिए, ठीक है। बहुत लोग भरेंगे भी और मैं आपके साथ आंकड़े भी दूंगा, बट अगर आप एक एक्टिव एस्पिरेंट हैं तो आपको ये फॉर्म भरना चाहिए। बाकी आपके जो भी डाउट्स होंगे नीचे जरूर कमेंट सेक्शन में पूछेगा, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। और टिल नाउ आप जो current affairs funda का मोबाइल एप्लीकेशन है आप इसको एक बार डाउनलोड कर लेना, मैं डायरेक्टली लिंक दे रहा हूँ। 22,000 से ज़्यादा लोग यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं और जो भी कंटेंट है बहुत ही डायनामिक है, अपडेटेड है Current Affairs का, तो आप इसको देखें, अच्छी तैयारी करें। Thank you so much guys, have a good day to all of you once again, we will meet very soon guys.